बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। Students, educational update, guess paper, past paper और सॉल्व पेपर हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हर न्यू अपडेट आप तक पहुँच जाए। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि आपको जो पेपर आएगा उसमें किस सॉर्ट के क्वेश्चंस आ सकते हैं, आपको एमसीक्यूज़ किस तरह के आएंगे, किस बेस पे आएंगे। तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर लास्ट तक लाज़मी तौर पे आप लोगों ने देखना है, स्किप करके नहीं देखना ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है मिस ना हो जाए आप लोगों से। तो सबसे पहले जो है बोर्ड का, पंजाब बोर्ड का जारी किया गया मॉडल पेपर देख लेते हैं, जो पंजाब बोर्ड ने जो है जारी किया गया है 10th class के लिए 2024 के लिए। तो ये जो मॉडल पेपर है ये पंजाब के तमाम बोर्ड के लिए है, जिसमें लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, साहिवाल, डेरा गाजी खान, मुल्तान, आज़ाद कश्मीर वगैरह, ये तमाम बोर्ड्स के लिए ये जो मॉडल पेपर है। तो सबसे पहले देख लेते हैं इंग्लिश का जो आप लोगों को पेपर आएगा उसमें जो सबसे पहला पार्ट होगा वो होगा ऑब्जेक्टिव पार्ट। आप लोगों को जो ऑब्जेक्टिव है वो 19 मार्क्स की हैगी, यानी कि 19 स्टेटमेंट आप लोगों को आएंगी एक एक मार्क्स की एक। तो इसको हल करने के लिए आप लोगों को 20 मिनट का वक्त दिया जाएगा। आप लोग देख सकते हैं कि आप लोगों को एमसीक्यूज़ किस तरह के आए हुए हैं यहाँ पर, तो इसी से मिलते जुलते ही आप लोगों को पेपर में आ सकते हैं। और आप लोगों को इन एमसीक्यूज़ में जो है कुछ सिनोनिम पूछे गए हैं, कुछ एंटोनिम पूछे गए हैं और स्पेलिंग मिस्टेक्स वाला। और कुछ जो एमसीक्यूज़ है आप लोगों को ग्रामर की रूल से आए हुए हैं कि ये वाला सेंटेंस किस तरह का है, कंपाउंड है, सिंपल है, कॉम्प्लेक्स है। आप लोगों को सिंपल डेफिनेशन मालूम है ना कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कौन सा होता है, कंपाउंड कौन सा होता है और सिंपल कौन सा होता है, तो आप लोगों के लिए काफ़ी इजी हो जाता है इनको आइडेंटिफाई करना कि आया जो स्टेटमेंट आई है वो कौन सी है। जैसे कि आप लोगों को 75% जो पेपर है नॉलेज बेस आएगा और 25% जो पेपर है वो एनालिटिकल बेस आएगा। तो आप लोगों के एमसीक्यूज़ में भी इसी तरह 75% जो है आप लोगों को नॉलेज बेस सवालात आएंगे और 25% जो है एनालिटिकल। नेक्स्ट जो है सब्जेक्टिव पार्ट देख लेते हैं। सब्जेक्टिव पार्ट जो है आप लोगों का 56 मार्क्स का है, जिसके लिए आप लोगों को 2 घंटे और 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 2 है कि आप लोगों ने ये जो क्वेश्चंस मेंशन किए हैं इनमें से कोई से 5 सवालों के जवाब देने हैं और हर सवाल के 2-2 मार्क्स, कुल मिला के 10 मार्क्स के क्वेश्चन आप लोगों ने आंसर करने हैं। नेक्स्ट जो है सेक्शन 2, सेक्शन 2 में जो है क्वेश्चन नंबर 3 जो आप लोगों को इस मॉडल पेपर में आया हुआ है कि आप लोगों ने इस पर उर्दू में ट्रांसलेशन करनी है।
या फिर जो है इस Paragraph को आपने सिंपल रिफ्रेज करके रीराइट करके जो है ना वो लिखना है। ये वाला क्वेश्चन जो है आप लोगों को आठ मार्क्स का आएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर आप लोगों को एक समरी आई है पीस पे इस मॉडल पेपर के अकॉर्डिंग और ये जो समरी है वो आप लोगों को पाँच मार्क्स की आई है। या तो आप समरी करें या तो आप लोग जो है paraphrase the following line into simple English with reference to the context ये वाला पोर्शन कर सकते हैं। और ये जो है आप लोगों का एक Paper pattern दिया गया है कि आप लोगों को इस तरह के सवालात आ सकते हैं, इस तरह की चीज़ें आ सकती हैं, Paragraph आ सकते हैं। और जो आपकी बोर्ड स्कीम ऑलरेडी चैनल पर अपलोड की गई है उसमें आप लोगों को बताया गया है कि आप लोगों को जो है कौन से क्वेश्चन कहाँ से आएंगे, कितने मार्क्स के आएंगे और कितने आप लोगों ने ऐसे प्रिपेयर करने हैं एक्सेट्रा। ये तमाम चीज़ें जो है आप लोगों की बोर्ड स्कीम में डिस्कस की गई हैं ऑलरेडी। आप लोगों ने अगर वो वीडियो नहीं देखी तो देख लें ताकि आप लोग जो है कम वक्त में ज़्यादा अच्छी तैयारी कर सकें और बहुत अच्छे मार्क्स जो है गेन कर लें। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है आप लोगों को ऐसे लिखने के लिए उन्होंने कहा है जो कि 150 से 200 वर्ड्स का है। तीन आप लोगों को ऐसे आए हैं, इनमें से कोई एक आपने चूज़ करना है और उस पर जो है ऐसे लिखना है। ये आप लोगों को पंद्रह मार्क्स का सवाल आया है। नेक्स्ट जो है या तो आप ऐसे कर सकते हैं या तो आप Paragraph जो है वो राइट कर सकते हैं। ये जो तीन टॉपिक्स मेंशन किए गए हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है choose any five of the following sentences into indirect form. ये आप लोगों को डायरेक्ट इनडायरेक्ट आए हुए हैं। Use any five of the following pair of words in your own sentences. और क्वेश्चन नंबर एट जो है translation of the following paragraph into English. या तो आप ये वाला पॉइंट कर सकते हैं या फिर write ten sentences about physical fitness. ये आप लोगों को आठ मार्क्स का आया है। स्टूडेंट्स अगर आप लोगों को बोर्ड स्कीम pairing scheme जो है आप लोगों की गेस पेपर जो जो बहुत जल्द चैनल पर अपलोड कर दिए जाएंगे और ये मॉडल पेपर पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो आप व्हाट्सएप पर कंटेक्ट कर सकते हैं और वहाँ पर पीडीएफ फॉर्म में ये तमाम चीज़ें हासिल कर सकते हैं। और जिन बच्चों ने ऑनलाइन क्लासेस लेनी है वो भी व्हाट्सएप पर कंटेक्ट करके डिटेल हासिल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स आप लोगों के जो पास पेपर जो है रिसेंट ईयर के वो भी चैनल पर अपलोड किए गए हैं, आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से देख सकते हैं। अल्लाह पाक आप सबके इम्तिहान में कामयाबी अता करे, आमीन। वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। अल्लाह हाफिज़।